और एक बड़ी खबर, उमेश हत्याकांड के मास्टरमाइंड sadakat को लेकर बीजेपी और समाजवादी पार्टी में पिक्चर वॉर छिड़ गई है। हत्याकांड के मास्टरमाइंड के साथ akhilesh yadav की फोटो सामने आई है। बीजेपी का दावा है कि एलएलबी स्टूडेंट sadakat समाजवादी पार्टी का करीबी रहा है। समाजवादी पार्टी ने भी sadakat की एक फोटो बीजेपी नेता के साथ शेयर कर दी है और फोटो में बीजेपी की पूर्व विधायक रही नीलम कांवरिया के पति के साथ sadakat नजर आ रहा है। तो पहले बीजेपी ने एक फोटो जारी की akhilesh yadav के साथ sadakat की, तो तुरंत समाजवादी पार्टी ने भी एक फोटो जारी कर दी sadakat की बीजेपी नेता के साथ और पूछा कि बताइए ये क्या है। इधर उमेश हत्याकांड के मास्टरमाइंड sadakat खान की तस्वीर पर यूपी में सियासत शुरू हो चुकी है। akhilesh yadav ने अपने साथ फोटो होने पर कहा कि किसी के साथ भी किसी की तस्वीर हो सकती है, हमारे पास उसे कौन लेकर आया यह भी देखा जाए। सोशल मीडिया का जमाना है, कोई भी तस्वीर ले सकता है, जिसने मिलवाया उसकी फोटो भी साथ में है, ये akhilesh yadav ने कहा।
हमारी सरकार प्रतिबद्धता के साथ अपराध और भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की नीति के तहत काम कर रही है। Prayagraj की घटना में सारे दोषी पकड़े जाएंगे और उन्हें कानून के तहत कड़ी से कड़ी सजा हम देने जा रहे हैं। ये पूरा प्रदेश जानता है और देश जानता है कि समाजवादी पार्टी अपराधियों को पुष्पित पल्लवित करने के लिए लगातार काम करती रही है। मैं अगर दूसरे शब्दों में कहूं तो अपराधियों की नर्सरी बनकर के पूरे देश में उभरी है।
तस्वीर किसी के साथ भी हो सकती है। कल जब हम लोग खाना खा रहे थे तो हमारी तस्वीर मुख्यमंत्री जी के साथ थी, और अगर मुख्यमंत्री जी ने अपने केस वापस न लिए होते तो सोचो आप क्या चला रहे होते। तो आज ये सोशल मीडिया का ज़माना है, कोई भी आता है फोटो खिंचवाता है। आपने आधी फोटो देखी, लाने वाला भी उसके अंदर फोटो के अंदर है, जिसने मिलाया वो भी फोटो के अंदर है।
समाजवादी पार्टी ने ही राजनीति का अपराधीकरण किया है और अभी तो श्री उमेश पाल जी की हत्या के मुख्य साजिशकर्ता के साथ श्री akhilesh yadav जी की फोटो आपको दिखाई दे रही है। आने वाले समय में जितने भी बड़े बड़े अपराधों के खुलासे होंगे।